प्यारे बच्चों प्रॉब्लम नंबर ट्वेंटी टू को देखो। ट्वेंटी टू प्रॉब्लम बड़ी इजी है, लेकिन सीबीएसई ने पूछा है तो चमत्कार करते हैं इसके साथ। आपसे कह रहा है explain the giving reason for the following. आपके पास तीन पार्ट हैं, पहले वाले पार्ट का आपको रीजन बताना। आपसे कह रहा है photo electric current in a photo cell increases with the increase in the intensity of the incident radiation. आपको पता है कि अगर आपके पास ये फोटो सेंसिटिव प्लेट है और यहाँ से अगर लाइट आके गिर रही है, अगर लाइट की इंटेंसिटी को आप बढ़ा देते हो तो इंटेंसिटी का मतलब ये है कि फोटॉन्स जो हैं वो ज़्यादा आ रहे हैं, और according to the Einstein theory जितने ज़्यादा फोटोन आते हैं तो उतने ही ज़्यादा फोटो इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं, और जितने ज़्यादा फोटो इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे उतनी ही ज़्यादा फोटो इलेक्ट्रिक करंट आएगी। तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट जो है वो इंटेंसिटी पर सीधे सीधे डिपेंड करती है कि अगर आप इंटेंसिटी बढ़ाओगे तो करंट भी बढ़ना शुरू कर देगी। तो पहले वाले पार्ट को आप समझ गए, पहले वाले पार्ट में कुछ नहीं रखा, ठीक है, इसको मिटा देते हैं। फिर सेकंड वाले पार्ट में द स्टॉपिंग पोटेंशियल, जिसको आप we note कहते हो, ये वेरी करता है लीनियरली विद द फ्रीक्वेंसी। कई बार समझाया है लेकिन फिर से आ गया तो फिर से समझा देते हैं। एक्चुअल में इसका ग्राफ आता है तो यहाँ पर लिख देते हैं सॉल्यूशन। तो मैं सेकंड वाले पार्ट को सोल्व करा रहा हूँ, फर्स्ट पार्ट तो हो गया। सेकंड वाला पार्ट, पार्ट बी है भाई, ये पार्ट बी, इसको बी लिखो ना। पार्ट बी आपको पता है एक इक्वेशन है जिसको आप फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन कहते हो आइंस्टाइन का, उसके अकॉर्डिंग जो स्टॉपिंग पोटेंशियल होता है we note, ये होता है H upon nu, H upon E nu minus के न्यू नोट। अब मुझे एक बात बताओ, अगर आप इसको वाई एक्सिस पर ले रहे हो तो ये आपके लिए एम का काम करेगा और ये कहीं ना कहीं आपके लिए एक्स का काम करेगा। तो y is equal to M X, ये इक्वेशन बन गया, ये पूरा एक्स की जगह काम कर रहा है, ये वाई की जगह और कहीं ना कहीं ये एम की जगह। तो स्लोप जो हो गया, स्लोप वो होता है एम, जिसकी वैल्यू आ गई एच अपॉन ई। अब यहाँ से आपको क्लियरली पता चल रहा है कि y जो है वो x के सीधे सीधे प्रोपोर्शनल, y जो है we note है और x जो है वो न्यू माइनस के न्यू नोट है। अब यार आपको यहाँ से क्लियरली ये पता नहीं चलेगा कि स्टॉपिंग पोटेंशियल जो है वो फ्रीक्वेंसी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो यही आपसे पूछा गया था, स्टॉपिंग पोटेंशियल जो है वो लीनियरली डिपेंड करता है फ्रीक्वेंसी के साथ, लेकिन कैसे? तो ऐसे, <laughs> ये बात है, ठीक है। तो ये भी पार्ट खत्म। अब आपसे कह रहा है, और इसमें कुछ और भी कहा गया था, with the slope remaining the same for the different surfaces. देखो स्लोप तो यही रहेगी सबके लिए, चाहे आप न्यू को चेंज करते चले जाएं, इनमें से कुछ भी वेरिएशन कर दो, लेकिन स्लोप तो एच अपॉन ई ही रहेगी, तो स्लोप कांस्टेंट रहती है, ठीक है। तो ये भी आपने कर लिया। थर्ड पार्ट देखो, आपसे कह रहा था the maximum kinetic energy of a photo electrons is independent of the intensity of the incident radiation. बड़ी अच्छी बात कही गई है इन्होंने, बहुत अच्छी बात। आपसे कह रहा है कि जो काइनेटिक एनर्जी है, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है फोटो इलेक्ट्रॉन की, वो डिपेंड ही नहीं करती किस पर डिपेंड नहीं करती? इंटेंसिटी पर। आपको क्लियरली पता है इंटेंसिटी ज़्यादा होने से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, लेकिन इलेक्ट्रॉन ज़्यादा निकलेंगे, ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी नहीं होगी। अगर आप इंटेंसिटी को डबल ट्रिपल कुछ भी कर दोगे तो इंटेंसिटी बढ़ाने से फोटो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो जाएंगे, लेकिन उन फोटो इलेक्ट्रॉनों की काइनेटिक एनर्जी पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मान लेते हैं कि रेड कलर की मैंने लाइट डाली जो कि डिम है, तो जाहिर सी बात है रेड कलर की अपनी एक फ्रीक्वेंसी होती है, तो अगर लाइट डिम है तो डिम से ये पता लग रहा है कि जो इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे वो कम निकलेंगे। अब मैंने रेड कलर की इंटेंसिटी को बढ़ा दिया, तो रेड कलर की इंटेंसिटी को बढ़ाने से ये होगा कि ज़्यादा फोटो इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे। जब ज़्यादा फोटो इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे तो करंट बढ़ जाएगी, लेकिन चूंकि रेड कलर की ही लाइट है अभी भी, तो इससे काइनेटिक एनर्जी नहीं बढ़ेगी। तो ये वाली बात आपको मैंने ओरली समझा दी, लेकिन फिर भी समझा देता हूँ। एक्चुअल में आपके पास जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी का थर्ड पार्ट है, जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी का इक्वेशन होता है, ये होता है एच न्यू माइनस के न्यू नोट। इसी को ओपन करने के बाद ये बन जाता है, ये और ये बात एक ही है, ठीक है। इस मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी को ई वी नोट कह दूंगा तो वही वाली इक्वेशन बन जाएगी। तो देखो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कहीं पर भी, कहीं पर भी इसमें इंटेंसिटी पर डिपेंड कर रही है, नहीं कर रही, लेकिन हाँ ये जरूर पता होगा कि मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करती है। तो क्लियरली बात पता चल गई मैं क्या कहना चाह रहा था। क्वेश्चन का आपको सटीक आंसर मिल गया।